नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, ऐसा लगता है कि बार बार China को भारत से झटके मिल रहे हैं। आ, ये हम चाहे तो अपने डिफेंस की बात करें, हम बिल्कुल तैयार हैं हर तरह से मुंह तोड़ जवाब देने के लिए China को। और अगर हम इकोनॉमिकल प्लेटफॉर्म पर बात करें, जियोपॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पर बात करें, ग्लोबली इमेज की बात करें, तो मुझे लगता है भारत बहुत आगे निकल चुका है China से। यहाँ पर एक और झटका मिलने वाला है चीन को, क्योंकि टेस्ला के बाद अब Apple ने भी एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया है, जहां पर iPhone के कैमरा पार्ट्स की सप्लाई टाटा ग्रुप को मिल सकती है। ऑलरेडी टाटा ग्रुप काम कर रहा है Apple के लिए for made in India iPhones, जिसके बाद अब ये एक डिसीजन लिया जा रहा है। इससे हमें क्या फायदा होगा ये तो हम जानेंगे ही, ओवरऑल देश को क्या फायदा हो रहा है इसके बारे में भी बात करेंगे, और एग्जैक्टली क्या यहाँ पर प्रपोज किया जा रहा है ये भी हम आज डिस्कस करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं with the news. So Apple to assemble iPhone camera module in India. Bharat में ये कैमरा मॉड्यूल असेंबल किए जाएंगे, जिसके चलते China पे जो Apple की डिपेंडेंस है उसको कट कर दिया जाएगा, कम कर दिया जाएगा। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि ना केवल टेस्ला बल्कि Apple और ऐसी बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो डाइवर्सिफाई करना चाहती हैं from China, and they are looking in towards India as a potential you know market, not just market but also potential manufacturer. चलिए इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। पहले पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं इस न्यूज के बारे में जो हमने पिछले ही हफ्ते कवर की थी, जहां पर मैंने आपको बताया था कि टाटा का जलवा इस समय हर तरफ देखने को मिल रहा है, चाहे वो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री हो या फिर iPhone मैन्युफैक्चरिंग हो। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि बहुत जल्द ही टाटा अक्वायर करने वाला है पेगेट्रॉन का iPhone मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो कि चेन्नई के पास है, और साथ ही एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चेन्नई के पास होसूर में भी बन रहा है। ठीक है, लास्ट ईयर ही टाटा ग्रुप ने एक्वायर किया था Taiwanese electronics manufacturer Wistron India operations. 125 million dollar की ये डील थी। तो तेजी से हम China को हर जगह पछाड़ते जा रहे हैं दोस्तों, जो और साथ ही मेक इन India को भी बूस्ट मिल रहा है। चलिए अब बात करते हैं इस न्यूज की, जहां पर Apple जो है वो फिलहाल भारत की मदद की और मतलब भारत की मदद ले रहा है या चाह रहा है ताकि वो रिड्यूस कर सके अपनी dependence on China for manufacturing of iPhones. अभी तक हम देखते थे कि आईफोन्स की मैन्युफैक्चरिंग China में होती थी, लेकिन अब ये पूरी तरह से शिफ्ट करते जा रहे हैं भारत की तरफ। यहाँ पर जो make in India iPhone programme है ये कुछ साल पहले शुरू हुआ था Apple का, और अब तो जो लेटेस्ट iPhone 15 मॉडल्स हैं वो भी हमारे देश में असेंबल किए जा रहे हैं, तो काफी सक्सेसफुल ये हो रहा है।
Apple यहाँ ट्राई कर रहा है to move away from China और अपना सप्लाई चेन रीबिल्ड करना चाहता है, और यहाँ पर जो कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरिंग है वो भी वो किसी दूसरे देश में करना चाहते हैं, यानी भारत में करना चाह रहे हैं as a part of its China plus one policy. तो मतलब एक तरह से वो अलग हो रहे हैं China से और भारत की तरफ देख रहे हैं। As of now Apple has no Indian suppliers for iPhones camera modules, जिसके लिए बातचीत चल भी रही है और ये बहुत बड़ा एक डिसीजन यहाँ पर हो सकता है, ये बहुत बड़ी डील हो सकती है। इससे क्या होगा, जो अपकमिंग पार्टनरशिप है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी इन एप्पल्स India स्टोरी। जो made in India Apple iPhones हैं उसमें भी, और जिस तरह से स्विच किया जा रहा है भारत के लिए पर्टिकुलरली बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण ये होने वाला है। इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं, आ, इसी के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है दोस्तों। ये मेरा Telegram Channel है जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स और पीडीएफ्स के लिए। मेरे साथ आप यहाँ पर कनेक्ट भी कर सकते हैं अपने किसी भी डाउट या कंफ्यूजन के लिए। इसके अलावा हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर बैचेस शुरू होने वाले हैं उन्नीस अप्रैल से दिल्ली में Karol Bagh, Mukherjee Nagar, जहां पर कोर्स फीस आपको यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर दिख रही है, फ्लैट 35% डिस्काउंट है। इस डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए कुछ फॉर्म है एक, उसको भरना है, जहां पर आपको एजुकेटर नेम में निधि ढाका यूज करना है, तो आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, हमारा सेंटर भी विजिट कर सकते हैं। इसी तरह यूपी Prayagraj में भी एक सेंटर है हमारा, जहां पर आपको फिलहाल ऑफर प्राइस ऑफरिंग मिल रही है। बाईस तारीख से कोर्सेज शुरू हो रहे हैं। These are the pricing, जो कोर्स की प्राइसेस है वो ये है, और आप यहाँ देख सकते हैं प्रीलिम्स क्रैश कोर्स भी चल रहा है। यूपी पीसीएस के लिए भी हम यहाँ पर एक बैच लेकर आए हैं, जो यूपी पीसीएस के एस्पिरेंट्स है वो भी इसमें एनरोल कर सकते हैं। डिटेल्स के लिए आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। चलिए, इसके साथ साथ Unacademy ऑफलाइन सेंटर से जुड़ने के एडवांटेजेस क्या हैं। देखो, यहाँ पर आपको पढ़ाई तो कराई ही जा रही है, बल्कि साथ साथ आपको बहुत एडिशनल फीचर्स मिलते हैं, जैसे डेडिकेटेड सी सैट और एस्से राइटिंग क्लासेस मिलती हैं। एस्से राइटिंग काफी बार छूट जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है। कॉम्प्रहेंसिव कवरेज होगी यहाँ पर जीएस की, करंट अफेयर कवरेज मिलेगी आपको 360 degree with monthly magazine जो हम प्रोवाइड करेंगे आपको। यहाँ पर एजुकेटर्स के साथ आपका रेगुलर इंटरेक्शन होगा। टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी जहां पर आपको 40 से ज्यादा सेक्शनल और फुल फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे प्रीलिम्स और मेंस एग्जाम के लिए, और साथ ही वन ऑन वन मेंटोरशिप और डाउट सॉल्विंग भी आपको यहाँ मिलने वाली है। चलिए, अब रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं, इस न्यूज में क्या बताया गया है। तो according to the recent reports, जो आईफोन मेकर्स हैं यानी Apple जो है वो चाह रहे हैं कि अपना इन्वेस्टमेंट जो है भारत में उसको इंक्रीज करें, और वो काफी ज्यादा एडवांस लेवल की बातचीत में है with two important groups which are the Murugappa group and the Tata groups Titan company, जिनके साथ वो प्लान कर रहे हैं, वो डिस्कस कर रहे हैं कि जो ये दोनों ग्रुप्स में से जो भी जिसको भी डील मिलेगी, they will be assembling sub components for iPhone camera modules. और इससे क्या होगा भाई, हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगेगी iPhone camera मॉड्यूल्स की, तो मेक इन India को बूस्ट मिलेगा। मेक इन India इनिशिएटिव जो है उसको एक बूस्ट मिलने वाला है और जो Apple का अपना मेक इन India वाला जो इनिशिएटिव है उसको भी हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं बूस्ट मिलेगा और भारत एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाएगा Apple की ग्लोबल सप्लाई चेन का। तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हमारे लिए होगी ये। दोनों ही भारतीय companies which is the Murugappa group and the Tata's Titan, इनके पास दोनों के पास स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड है इन हाई प्रिसिशन मैन्युफैक्चरिंग। इसके अलावा दोनों ही जो कंपनीज हैं वो क्वालिफाइड हैं गवर्नमेंट इंसेंटिव्स के लिए भी under the PLI PLI scheme to set up a chip assembly unit in India. जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए ये पीएलआई स्कीम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार हम इसको डिस्कस कर चुके हैं। मुझे आप कमेंट सेक्शन में ब्रीफली बताइएगा ये स्कीम क्या है, ठीक है ना। फिलहाल दोनों ही ग्रुप्स ने इस बारे में कुछ भी कमेंट करने से मना कर दिया है, पर उम्मीद ये की जा रही है कि अगले पाँच से छह महीने में ये डील फाइनलाइज हो जाएगी और iPhone कैमरा कंपोनेंट्स भारत में बनने शुरू हो जाएंगे। ना यहाँ पर जब Apple जो है लोकल कंपोनेंट सोर्स करेगा तो उससे क्या फायदा होगा? उससे फायदा होगा Apple को कि वो रिड्यूस करेगा अपने ड्यूटी कॉस्ट को और इससे डायरेक्टली हमें बेनिफिट मिलने वाला है, कंज्यूमर्स को बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि हम आने वाले सालों में, कुछ सालों में ही iPhone के प्राइसिंग में काफी गिरावट देख सकते हैं। अभी iPhone प्रीमियम कैटेगरी के फोन्स हैं, बहुत महंगे हैं, लेकिन अगर ऐसा हो जाता है, लोकल कंपोनेंट सोर्स किए जा रहे हैं, ड्यूटी कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगी, तो इससे क्या होगा, आने वाले समय में प्राइसिंग कम हो जाएगी, प्राइसेस काफ़ी कम हो जाएंगे भारत में। इसके साथ साथ एक और बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो इससे रिलेटेड है वो ये है कि iPhone के जो एक्सपोर्ट्स हुए हैं India से वो लगभग डबल हो गए हैं and they have come to almost 12.1 billion dollars in financial year 24 according to the reports. मतलब हम यहाँ से बना बनाकर भेज भी रहे हैं और एक्सपोर्ट्स डबल हो चुके हैं। अब जो डिसीजन है Apple का to expand its manufacturing operations in India, इसकी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसने इसको एट्रीब्यूटेड हैं। जैसे Apple चाहता है कि वो डाइवर्सिफाई करे अपना सप्लाई चेन, शिफ्ट करे China से। इसके अलावा जो रिस्क हैं with respect to the geopolitical tensions, I know आपको समझ में आ रहा है मैं किसकी बात कर रही हूँ, China अमेरिका के बीच में जो जियोपॉलिटिकल टेंशन है उसके रिस्क को मिटिगेट करना चाह रहा है, इस वजह से वो एक्सपैंड कर रहे हैं अपने मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशंस को भारत के साथ। इसके अलावा भारत की जो कंज्यूमर मार्केट है उसमें जो एक्सपैंड हो रही है उस पर भी टैप करने के पीछे मतलब ये रीजंस हैं कि why Apple is shifting towards India, ठीक है। इसके अलावा अगर हम फिगर्स और फैक्ट्स की बात करें तो Apple iPhone एक्सपोर्ट्स जो हुए हैं India से वो डबल हो गए हैं to 12.1 billion dollars in 23-24 fiscal year, which has increased, they have come up from 6.27 billion dollars जो पिछले साल थे, ठीक है, according to the trade intelligence platform the Trade Vision. इसके अलावा जो टोटल स्मार्टफोन एक्सपोर्ट्स हैं India के, उसमें भी एक तरह से सर्ज देखने को मिला है, hitting 16.5 billion dollars in fiscal year 23-24 compare to 12 billion dollars in the preceding year. अब कहीं ना कहीं जो सब्सटैंशियल ग्रोथ है ये अंडरस्कोर करती है भारत की बढ़ती हुई इंपॉर्टेंस को in Apple's global supply chain. तो ये भारत के लिए भी विन विन सिचुएशन है। Apple तो जरूर ही शिफ्ट करना चाहते हैं भारत की तरफ because of the tension that China and America have. तो ये हमारे लिए तो बहुत ही, मतलब दोनों के लिए ही, Apple के लिए भी और भारत के लिए भी विन विन सिचुएशन है। कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसा लगा ये जानकर। चलिए, Uh, that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye-bye.